फाइनली इस वीडियो का इंतजार था, वो वीडियो आ चुकी है। आज के इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस देखेंगे कि फॉर्म कैसे फिल कर। हम सीधा चलते हैं फॉर्म पे और फॉर्म पे देखेंगे कि क्या फिल करना है, क्या डिटेल सही होने चाहिए। एक छोटी छोटी सी मिस्टेक आपको डिस्क्वालीफाई कर सकती है। एनएलयू ने साफ कह दिया है कि आपकी डिटेल गलत नहीं होने चाहिए। तो इस वीडियो को अंत तक देखना, आपको एक रफ आइडिया मिल जाएगा कि आपको क्या क्या करना है एंड उसके बाद आप फॉर्म फिल करोगे। तो चलते हैं वीडियो में सीधा।
तो सबसे पहले आपको जाना है गूगल पे और गूगल पे आप क्या सर्च करोगे, कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज़। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना कि आप कुछ और गलत वेबसाइट पे मत चले जाना, वरना आपको परेशानी हो सकती है, क्योंकि आप पेमेंट करने वाले हो यार, तो सही वेबसाइट पे जाएँ। कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज़ पे जैसे ही क्लिक करेंगे हम, हमें एक लैंडिंग पेज दिखेगा और ऊपर में अगर टॉप राइट पे आप देखोगे CLAT 2024 करके एक ऑप्शन आ रहा है। जैसे क्लिक करोगे आप इस पर, आपको एक और लैंडिंग पेज उसके अंदर मिलेगा और यहाँ पे बगल में आपको लॉगिन का ऑप्शन आ रहा होगा। नीचे अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक रजिस्ट्रेशन, जो न्यू कैंडिडेट्स है, जो पहली बार रजिस्टर कर रहे हैं, आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, ठीक है। आप जैसे ही रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे आपको एक छोटा सा फॉर्म फिर से खुल जाएगा जहाँ पे नेम, मोबाइल नंबर, ये डिटेल्स वगैरह आपको डालने हैं। अभी के लिए मैं lawprep डाल रहा हूँ। मोबाइल नंबर मैं ऐसे ही एक कोई सा भी रैंडम नंबर डाल रहा हूँ यहाँ पे। इसके बाद आप ईमेल आईडी डालोगे, मैं lawprep का ईमेल आईडी डाल रहा हूँ यहाँ पे। फिर मैं यहाँ पे आ, जैसे ही मैं ईमेल डाल दूँगा, इसके बाद मैं पासवर्ड डालूँगा। और पासवर्ड यार याद रखना, ऐसा नहीं कि आप कहीं भूल जाओ, इसको कहीं लिख लेना, ठीक है। जो भी पासवर्ड आप यहाँ पे डाल रहे हो मेक श्योर करना कि उसको आप कहीं पे लिख लो, अपने मोबाइल पे या किसी पेज पे लिख कर आप अपने आ, कहीं पे भी आप सेफली उसको रख दो सिंपली। फिर इसके बाद आपको ओटीपी आएगा और ओटीपी आप अपने मैसेज बॉक्स को जब चेक करोगे, वो ओटीपी आपको बेसिकली यहाँ पे डालना है। और उसके बाद जैसे ही ओटीपी डाल दोगे आप, जैसे मेरा eight four five zero one seven आया, डाल दिया मैंने, एक्टिवेट पे क्लिक कर दिया, अकाउंट एक्टिवेटेड का ऑप्शन आ गया है मुझे। इसके बाद अब क्या करना है, सिंपली मैं लॉगिन करूँगा, ठीक है। अब लॉगिन राइट साइड में आपको दिख रहा है लॉगिन का ऑप्शन यहाँ पे। और अब क्या करना है कि वही मोबाइल नंबर एंड जो मैंने पासवर्ड डाला था, मैं सिंपली वो पासवर्ड यहाँ पे डालने वाला हूँ, तो मैं टाइप कर दूंगा। आपने जो भी पासवर्ड डाला आप वो टाइप करोगे एंड लॉगिन पे क्लिक कर दोगे। अब ये देखो, ये खुल गया आपका मेन फॉर्म। यहाँ से आपकी स्टार्ट हो जाएगी फॉर्म फिल करने की जर्नी। सो सबसे पहले हम कुछ चीज़ें पढ़ लेते हैं, जैसे candidate are advise to check they full they fulfil eligibility criteria, marks required, मतलब बेसिकली आप जितने भी क्राइटेरिया फुलफिल करने चाहिए। सेकंड नंबर पे लिखा है note that submission of CLAT 2024 application does not confer on any candidate the right for admission to any NLU. So basically कहना चाहते हैं कि ऐसा नहीं है फॉर्म भर दिया तो एडमिशन मिल जाएगा, right. Verification of document, minimum qualification, CLAT score, बहुत सारी चीज़ें वो चेक करेंगे। For detail regarding information on admission to individual NLUs, candidate are advised to go through e brochure provided by the NLUs as well as individual N L U website. तो website पे जाकर अभी आप एन एल यू के डिटेल चेक कर सकते हो। एन आर आई हो तो वो भी आप फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है, बट उनकी कंडीशन क्या है, subject to the outcome of the decision of Supreme Court of India. फिर एक नोट करके लिखा है, you don't have to complete the application process fee payment in one sitting. You can save your application at any stage and continue at any time until the official data, uh, date of closure for receiving application. So basically आप सेव करके बीच में अगर आपको लगता है कि आप बाद में अपडेट करना चाहते हो तो भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि वन गो में आपको एक बार में बैठ कर ही करना है। अब नाउ नीचे दो ऑप्शन है, एक है one year L L M and दूसरा है five year L L B program. आप ट्वेल्थ क्लास के बाद जा रहे हो obviously five year L L B program के लिए, तो आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करोगे। फिर आपको सिंपली क्या करना है, अप्लाई फॉर CLAT 2024 वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ओके कर दोगे आप, कंफर्म कर दिया अब आपने। अब ये आपका फॉर्म खुल चुका है। ऊपर अगर आप देखोगे तो पांच ऑप्शन है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन, कम्युनिकेशन डिटेल, ऐसे करके आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आप देखोगे फोटोग्राफ है, एप्लीकेशन नेम है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, do you qualify under N R I categories, ऐसे कई सारे ऑप्शन है, ठीक है। तो आप एक एक करके यहाँ पे सारी डिटेल, जितने सही डिटेल है वो फिल फिल करोगे, ठीक है। यहाँ पे आपको वो फिल करना है, ऐसा ना हो कि आपने कुछ गलत डिटेल यहाँ पे डाल दिया जो आपके डॉक्यूमेंट से मैच ही नहीं करता है, क्योंकि अगर आपने गलत डाल दिया तो through out entire admission process, जिसमें आगे भी चल कर आएंगे कुछ प्रोसेसेस, वहाँ पे भी मिसमैच होता है, तो आप हो सकता है कि आपको परेशानी उठाना पड़े। तो आप ये सारी चीज़ों का ध्यान रखोगे। मैं क्या कर रहा हूँ कि ऑल इंडिया कैटेगरी में मैंने क्या सेलेक्ट कर लिया है, एस टी अभी के लिए कर लिया, ये दिखाने के लिए कि देखो जैसे ही आप सेलेक्ट करते हो रिजर्व कैटेगरी तो आपको अपलोड करना पड़ेगा डॉक्यूमेंट। अपलोड कर दोगे आप, फिर आपसे पूछा गया है do you qualify under the person with P W D category basically, तो यस भी कर सकते हो, बट मोर देन और इक्वल टू फोर्टी परसेंट डिसेबिलिटी का ऑप्शन दिखा रहा है, सेलेक्ट कर सकते हो आप। अगर आप यस करोगे तो अगेन डॉक्यूमेंट पूछेगा, नो करोगे तो कुछ नहीं, सीधे डॉक्यूमेंट मुझे सबमिट करना पड़ेगा। तो इन एनी कंडीशन, चाहे रिजर्वेशन हो या पीडब्ल्यूडी, आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना है। अभी के लिए मैं नो कर दिया हूँ। आगे चलते हैं, do you qualify under the BPL below poverty line, so yes करते हो तो ठीक है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, नो करते हो तो कोई डॉक्यूमेंट नहीं। ये आप लोगों का सबका अलग अलग होगा तो अपने अकॉर्डिंग कर लेना। फिर सिग्नेचर पे आ जाता है, सिग्नेचर भी आपको अपलोड करना है। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना यार कि आपको जेपीजी या जेपीईजी या फिर पीएनजी फॉर्मेट में करना है, ठीक है। ये फॉर्मेट का आप ध्यान रखोगे कि आपको फ़ोटो भी जो अपलोड करना है वो जेपीईजी और पीएनजी में से कोई एक फॉर्मेट, ठीक है। तो वो आप अपना देख लेना प्रॉपर्टीज़ में जाके। फिर आप अपलोड कर दोगे, उसके नीचे आपको दिख रहा होगा तीन क्वेश्चन और पूछे गए हैं। जेंडर, जेंडर में आप मेल फीमेल या आपको थर्ड ऑप्शन भी दिया गया है ट्रांस ट्रांसजेंडर का, आप सेलेक्ट कर सकते हो अपने अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। फिर हम आगे मूव करेंगे तो हमें दिख रहा है पेरेंट गार्जियन नेम, तो पेरेंट एंड गार्जियन नेम जो भी है आपका, आप सबका अलग अलग होगा। मैं यहाँ पे अभी के लिए फिल कर दे रहा हूँ।
बट आपका अलग होगा, आप अपने अकॉर्डिंग करने वाले हो, ठीक है। आपको तीनों ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पे, मेल फीमेल, कुछ भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। पेरेंट गार्जियन नेम में मैं बेसिकली अभी के लिए डाल दे रहा हूँ कुछ, आ, आपके जो भी होंगे डॉक्यूमेंट पे जो होंगे उसके अकॉर्डिंग आप डालोगे। ऐसा नहीं कि आपने कोई आ, घर का नाम या कुछ ऐसा, वो आप नहीं डालोगे, आप डॉक्यूमेंट पे जो भी होंगे उसको देखकर ही आप यहाँ पे फिल करोगे, ठीक है। फिर लास्ट में ऑप्शन है do you qualify under NRI sponsored category, तो नो करके हम सेव एज ड्राफ्ट कर देंगे, ठीक है। क्योंकि आप बिहार से हो, मोस्ट प्रॉब्ली आप एनआरआई में नहीं फॉल करते होंगे। अगर करते हो तो ध्यान से उसको यस कर लेना, और नहीं करते हो तो नो करके हम आगे बढ़ेंगे। कम्युनिकेशन डिटेल में एड्रेस वगैरह डालना है, तो मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ कि मैं lawprep का जो पटना का ब्रांच है उसका एड्रेस डाल देता हूँ, ठीक है। AG tower besides Bata showroom, east Boring Canal Road, Patna Bihar, ठीक है, कनाल रोड पटना, ये मैं एड्रेस डाल दिया हूँ यहाँ का। अब मैं नीचे जाऊँगा, नीचे के ऑप्शन में आप देख सकते हो स्टेट या यूटी का ऑप्शन है। स्टेट में आप बिहार सेलेक्ट कर लेना। पिन कोड में जो भी आपका पिन कोड है वो डाल सकते हो। डिस्ट्रिक्ट में मैं पटना डाल रहा हूँ अभी के लिए, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा आप वो डाल सकते हो, ठीक है। पिन कोड डाल दिया मैंने। परमानेंट एड्रेस, परमानेंट एड्रेस अगर मेरा सेम है तो मैं सेम चीज़ कॉपी पेस्ट करने वाला हूँ, तो अभी के लिए मैं सेम लिखने वाला हूँ। अगर और अगर आपका डिफरेंट है तो आप मेक श्योर करना कि आप अलग से डालोगे, ठीक है। तो मैं कॉपी कर लेता हूँ, मेरा परमानेंट और करस्पॉन्डेंस सेम है। मैंने अगेन सेम चीज़ किया, बिहार सेलेक्ट करूँगा मैं, पिन कोड डालूंगा मैं, सेम कॉपी करके मैं पेस्ट कर रहा हूँ। ऑल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर, ये चीज़ ध्यान रखना है। अब अब यहाँ पे घर पे फैमिली पे किसी का भी जो मोबाइल नंबर है वो आपको डालना है, तो मैं एक, एक रैंडम नंबर डाल रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद मैं अगेन डिस्ट्रिक्ट में पटना डाल दूंगा। ऑल्टरनेट ईमेल आईडी में मैं कुछ भी मतलब अभी के लिए ले रहा हूँ, और क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, आप देख रहे हो रेड कलर का एस्ट्रिक मार्क है, तो lawprep at the rate Gmail dot com. चलो ठीक है, बढ़िया। सेव एज ड्राफ्ट करूँगा, अगेन सेव करना है, फिर आगे बढ़ेंगे क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन डिटेल। अब टेंथ ट्वेल्थ जो भी है, मतलब अभी ट्वेल्थ में हो तो वो आपको डिटेल डालना, आर्ट्स कॉमर्स सबका ऑप्शन है। मैंने आर्ट्स सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, अपीयरिंग और अपीयर्ड या फिर पास्ट। तो अगर मैं पास हूँ तो मैं पास सेलेक्ट कर लूँगा, ट्वेल्थ पास बेसिकली। और अगर अपीयरिंग हो या फिर अपीयर्ड हूँ, मतलब अभी मैं देने वाला हूँ ट्वेल्थ का एग्जाम, स्टिल मैं CLAT का एग्जाम देना चाहता हूँ, तो मैं वो सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। फिर यहाँ पे सिलेक्ट ईयर ऑफ पासिंग, मैंने पास किया है, आ, मैं ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट कर रहा हूँ 2023।
फाइन। बोर्ड यूनिवर्सिटी में मैं अभी के लिए सीबीएसई डाल दे रहा हूँ। आपके जो भी बोर्ड होंगे या जो जिस भी यूनिवर्सिटी से आप होंगे वो आप डालोगे। Select month of passing, passing यार देखो यहाँ पे जो मंथ पूछ रहा है ना, आप मई जून जुलाई जो भी आपको लगता है एक रफ आइडिया आप यहाँ पे दे सकते हो। कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है कि मई सेलेक्ट कर लिया तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा या जून आपके सर्टिफिकेट से मैच नहीं हो रहा है। एक रफ आइडिया वो लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे अभी के लिए मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, जून सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। अगर आपके सर्टिफिकेट पे लिखा है वेल एंड गुड, आप उसी को डाल देना, नहीं लिखा है तो आप मई जून जुलाई जब भी आपने स्कूल छोड़ा आप यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। परसेंटेज ऑफ मार्क, आपके जो भी परसेंटेज आए होंगे वो आपको फिल करना है। मैंने यहाँ पे एक रैंडम नंबर ले लिया है। अगर आप यहाँ पे अपीयरिंग अपीयर्ड सेलेक्ट करते हो तो दैट मीन्स कि आपको 2024 सेलेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि आप अभी 2024 में आप अपना ट्वेल्थ पास आउट करोगे, राइट। तो मैं यहाँ पे अभी अगर वो चेंज करता हूँ अपीयरिंग अपीयर्ड तो 2024 कर दिया मैंने। अब एक चीज़ ध्यान रखना, नीचे लिखा है if you are appearing for your LLB exam in 2024 enter appearing appearing month, ठीक है, months of passing is June, year of passing 2024 and leave the percentage as blank. मैंने जून डाल दिया, परसेंटेज ब्लैंक किया, सेव करके आगे बढ़ गया, फाइन। अब टेस्ट प्रेफरेंस देखना है हमें, ठीक है, कि तीन सेंटर्स आपको बताने हैं। मैं सबसे पहला पटना चूज़ कर ले रहा हूँ चुपचाप, क्योंकि मैं बिहार से हूँ तो मैं पटना कर रहा हूँ। और दो रैंडम ऐसे ही मैंने उठा लिया है कुछ भी आपको दिखाने के लिए। आप अपने अकॉर्डिंग जहाँ पे आपको लग रहा है कि आसानी से आप पहुँच सकते हो उसको टेस्ट सेंटर प्रेफरेंस में आपको डाल देना है। फिर आप जैसे ही आगे बढ़ोगे सेवन ड्राफ्ट करके रिजर्वेशन जो आप आपको यहाँ पे आ, कोई अगर आपके पास डोमिसाइल या कुछ कुछ भी किसी भी तरह का रिजर्वेशन है तो आप चेक कर लेना वन बाय वन, ठीक है। आपको चेक करना है एक एक करके सारे कॉलेज का आप चेक कर लोगे। Are you a Karnataka student, Karnataka student आप सेलेक्ट करोगे, यस नो का ऑप्शन आता है वहाँ पे। जो भी are you a resident student of Telangana आप देख लोगे अपने हिसाब से। Are you a domicile of Madhya Pradesh, ऐसे करके बहुत अलग अलग ऑप्शन हैं। सारे अलग अलग कॉलेजेस के अलग अलग ऑप्शन आपको सेलेक्ट करने हैं, ठीक है। अभी के लिए मैं कुछ भी कर रहा हूँ बट आप ध्यान से यहाँ पे पढ़ के करोगे, ऐसा नहीं कि आपको अपने कुछ रैंडम कर लिया है बाद में चल के आपको दिक्कत हो जाए। तो अभी के लिए मैं फ़िलहाल क्या करने वाला हूँ कि मैं फटाक से सारे आ, फिल कर दूंगा अभी जितने भी ऑप्शंस दिए हुए हैं, और इसके बाद हम चलेंगे आगे। तो ये मैं जल्दी से कर देता हूँ, सारे ऑप्शंस मैंने सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। मुझे जो लग रहा है ये मैंने कोई भी रैंडम किया है, आप, आप ऐसे मत करना, आप सोच समझ के करना, ठीक है। आप अपने सर्टिफिकेशन या फिर जो भी है आपके पास डॉक्यूमेंट उसके अकॉर्डिंग करोगे। फिर जैसे ही आगे बढ़ेंगे अब आप देखो यहाँ पे मेक पेमेंट का ऑप्शन आ गया। जैसे ही मेरी फॉर्म कंप्लीट हुई, दो ऑप्शन है, डिलीट एप्लीकेशन, मेक पेमेंट। अगर मेरे को लग रहा है एप्लीकेशन गलत है तो मैं डिलीट एप्लीकेशन पे क्लिक कर दूंगा, और मुझे लग रहा है कि अपडेट करने चाहिए मुझे एनएलयू के प्रेफरेंस, तो वो भी मुझे करना पड़ेगा। आप यहाँ पे ऑप्शन देख रहे हो, जैसे मैं इस ऑप्शन पे जाता हूँ, ठीक है, मुझे एनएलयू प्रेफरेंस पहले अपडेट करना होगा, ठीक है। मैं एनएलयू प्रेफरेंस पर गया। अब देखो जो प्रेफरेंस लिस्ट है ये हम आपको बता देंगे एक से दो दिन में आपको कौन से कॉलेज की प्रेफरेंस कहाँ डालनी है, कौन से कोर्स की डालनी है, ये सारी चीज़ें आपको एक best list law prep tutorial Patna निकाल कर दे देगा कुछ दिनों में। एक या दो दिन लगेंगे हमें फाइनलाइज करने में, हम रिसर्च करेंगे, आ, अभी करंट स्टूडेंट जो है वहाँ के, वहाँ से उन बच्चों से बात करेंगे and then we will decide कि आपके लिए बेस्ट क्या होगा। फिलहाल के लिए मैं जल्दी से भर देता हूँ कुछ भी आपको दिखाने के लिए। ये नहीं करना तुम, आ, अगर करते भी हो तो नीड नॉट टू वरी, क्योंकि ये अपडेट आप कर सकते हो, एडिट करने का ऑप्शन दिया गया है आपको। अपडेट प्रेफरेंस कर दिया मैंने, ठीक है। आप ये देख लो, आपको दिख गया यहाँ पे। यहाँ पे एक चीज़ लिखा है, if you want to give a new set of preferences you can do that by clicking on the new preference button, आपको जो साइड में दिख रहा है। Please note that every time you provide new preferences your previously saved preference will be deleted, ठीक है भैया। मतलब कह रहे हैं कि अगर आपने न्यू प्रेफरेंस अपडेट किया तो पुराने वाले डिलीट हो जाएंगे जो हमने बनाया है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्लिक here, चल गए होम पेज पे। अब हम कर दिया हमने update N L U preference, make payment पे क्लिक करते हैं। ये देखो खुल गया पेमेंट का ऑप्शन। चार हज़ार अगर जनरल कैटेगरी, जैसे मैंने जनरल कैटेगरी अगर सेलेक्ट किया था तो मुझे चार हज़ार का ऑप्शन दिखा रहा है। अगर मैं कोई और कैटेगरी सेलेक्ट करता तो उसके हिसाब से मुझे पैसा दिखाते हैं। अब यहाँ पे ऑप्शन है do you want previous year question paper, हम नो करेंगे क्योंकि हमें पाँच सौ नहीं देना। ये देखो मैं दिखा देता हूँ, पाँच सौ आ गया। टोटल फीस जो जाएगी चार हज़ार पाँच सौ हो जाएगा अगर आप सेलेक्ट करते हो क्वेश्चन पेपर तो। फिर मैंने यहाँ पे कंफर्म पेमेंट करना है मुझे, मैंने अभी के लिए नो कर दिया है, ठीक है। मैं यहाँ पे कंफर्म पेमेंट करूँगा, हाँ कंफर्म पेमेंट कर देते हैं यहाँ पे। और जैसे ही मैं ओके पे क्लिक करूँगा एक ऑप्शन खुल के आएगा पेमेंट का, ठीक है। यहाँ पे पे नाउ पे मैं क्लिक करूँगा और पे नाउ पे क्लिक करते ही मुझे अलग अलग ऑप्शन मिल जाएंगे, यूपीआई, आप पेटीएम, फ़ोन पे या फिर नेट बैंकिंग, जो भी तरीका आप यूज़ कर सकते हो। यार यहाँ पे ध्यान रखना कि आप आ, जो भी तरीका आप यूज़ करो फॉर्म को फिल कर लेना है, ठीक है, अच्छे से ढंग से सारे जो भी आपके डिटेल्स उसको सही सही फिल करना, गलत नहीं करना वरना दिक्कत हो जाएगी। जो आपका प्रेफरेंस लिस्ट है एनएलयू वो आप एडिट कर सकते हो जब तक फॉर्म खुला है, दैट मीन्स कि थर्ड नवंबर तक फॉर्म खुला है तब तक आप कर सकते हो, या फिर अगर बढ़ जाता है डेट तो फिर आपको मौका मिलेगा। दैट मीन्स कि जो आपका प्रेफरेंस लिस्ट है एनएलयू उसके वो एडिट कर सकते हो आप, ठीक है। तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये ध्यान रखना। आई होप कि चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दो।